Good morning students class eleventh education में जो हमारा आज का जो न्यू टॉपिक जो है, वो आता है culture aim of education culture aim of education क्या होता है? Education कैसे इंपॉर्टेंट है कल्चर के लिए? जब हम बात करें कि इंपॉर्टेंस क्या है कल्चर एम ऑफ़ education की, और उसके बाद इसके मेरिट्स क्या हैं और डीमेरिट्स क्या हैं, ये हम आज डिस्कस करेंगे। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर मीनिंग की बात करूँ कि क्या होता है कल्चर एम तो culture for education sorry education for culture is education to improve the culture aspect of the society कि अगर हम बात करें कि education for culture means कि जो हमारे सोसाइटी के जो कल्चरल एस्पेक्ट जो है, उसको इम्प्रूव करना, अपने सोसाइटी के कल्चर को इम्प्रूव करने की कोशिश करना। और जो इम्प्रूवमेंट तभी पॉसिबल हो सकती है अगर हमारे पास हमारा जो पास्ट कल्चर है या हमारा जो प्रेजेंट कल्चर है, इसका हमारे पास पूरा नॉलेज होगा। और इसकी जो अच्छी अच्छी जो चीज़ें जो हैं, उनका हमें पता होगा जिन चीज़ों को हम प्रिजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं। कल्चर एम ऑफ़ education जो है, ये किसके साथ कंसर्न करता है? जो इंडिविजुअल जो है सोसाइटी के जो लोग जो है, उनके बिलीफ्स जो हैं सोशल वैल्यूज़ जो आती हैं स्किल्स आ गए ट्रेडिशंस और हमारा जो बिहेवियर पैटर्न जो है, इसके साथ ये डील करता है। कल्चर एम जो है इन नैरो सेंस में अगर बात करूँ नैरो सेंस मतलब कि छोटे लेवल पे कल्चर क्या होता है, या कल्चर एम क्या है? मींस जो dress manners way of life extra but in broader sense में अगर बात करूँ it means good habits good thoughts extra अच्छी अच्छी जो है आदतें जो है, अच्छे जो थॉट जो हमारी सोसाइटी के, वो आते हैं कल्चर एम में। श्योरली अगर मैं बात करूँ कल्चर एम ऑफ़ education जो है, ये ह्यूमन लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसकी मैं कुछ डेफिनेशन की बात करूँगा, एक दो डेफिनेशन हम पढ़ेंगे कि कल्चर क्या होता है। तो ऑटोवे कहते हैं कि the culture of society means the total way of life of the society कि कल्चर क्या है सोसाइटी का? Total way of life society का पूरा रहने का तौर तरीका जो है, उसको कल्चर कहा जाता है। ईबी टेलर जो है, उनका कहना है कि culture is that complex whole which includes knowledge belief art moral law customs and any other capabilities and habits acquired by man as a member of society. कि कल्चर एक कॉम्प्लेक्स एक होल प्रोसेस जिसमें knowledge belief art moral law आ गए कस्टम्स आ गए कैपेबिलिटीज हैबिट्स जो एक इंसान हासिल करता, सीखता है, कैसे? एक सोसाइटी का मेंबर बन के। यानी सोसाइटी से जो चीज़ें हम लोग सीखते हैं, उसको कल्चर कहा जाता है। कल्चर क्या है? वो वैल्यूज़ जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफ़र होती हैं, वो कल्चर वैल्यूज़ कहलाती है।
अब एम्स ऑफ education कि कैसे education जो है वो हमारे कल्चर को डेवलप करने में हेल्प करती है। Education takes the responsibility of preservation of culture, कि education क्या करती है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाती है कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए। Education is the only source of the preservation of national values, ideals, experiments and observations. जो हमारी सोसाइटी की जितनी वैल्यूज जो हैं उन वैल्यूज को अगर प्रिजर्व करना है तो education के जरिए प्रिजर्व किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि education में हम उन चीजों के बारे में सीखते हैं। हम हिस्ट्री में, हम सोशियोलॉजी की मैं बात करूं, हम अपने कल्चर के बारे में सीखते हैं, हम अपनी पास्ट हिस्ट्री कि पहले हमारी सोसाइटी कैसी हुआ करती थी, हमारी सोसाइटी में क्या-क्या चीजें थी, और education के जरिए हम अपनी जो यंग जनरेशन जो है, आने वाली जनरेशन को हम ये चीजें सिखा सकते हैं और अपने उस कल्चर को प्रिजर्व करके रख सकते हैं। Every nation longs for the promotion of its civilization and cultural values, कि हर नेशन जो है वो कोशिश करता है कि अपने कल्चरल वैल्यूज और सिविलाइजेशन को प्रमोट करना लंबे समय तक, कि अपनी सिविलाइजेशन को आगे बढ़ा के लेके जाना। अपनी हमारी पहचान किससे है? हमारे कल्चर से, हमारी सिविलाइजेशन से। और कल्चर क्या है? कल्चर जो हम लोगों का बिहेवियर जो है, हम लोगों का बात करने का तरीका जो है, हम लोगों के रीति रिवाज जो हैं, ये सारी कल्चर में आती हैं। और education के जरिए हम इन चीजों को प्रिजर्व करने की कोशिश करते हैं, इनको प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। Human lifestyles, way of thinking, modes of approaching and goals of life change with the change in culture. कहता है कि जैसे जैसे कल्चर चेंज होता है, इंसान की लाइफस्टाइल चेंज हो जाती है, हमारी थिंकिंग चेंज हो जाती है, हमारी लाइफ के गोल चेंज हो जाते हैं। स्टूडेंट्स, मैं बात करूंगा आज से पचास साल पहले की। पचास साल पहले हमारा जो कल्चर एस्पेक्ट जो था, हमारी जो थिंकिंग जो थी वो कुछ अलग टाइप की थी, हमारी लाइफस्टाइल जो है वो कुछ अलग टाइप की थी, हमारी लाइफ के जो गोल जो थे, मकसद जो थे वो कुछ अलग थे। बट जैसे जैसे हमारी सोसाइटी चेंज होती गई, हमारा कल्चर चेंज होता गया, हमारी लाइफस्टाइल भी चेंज होती गई। तो ये सारी चीजें कैसे पॉसिबल हुई? Education के थ्रू। तो education हमारे कल्चर को भी इंप्रूव करने में कोशिश करता है। Education के जरिए हम अपने कल्चर में एक नई नई चीजें जो है, अच्छी अच्छी चीजें जो है वो ऐड कर सकते हैं। Education का एम क्या होता है? ट्रांसफर करना कल्चरल वैल्यूज एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। Education मेंटेन करके रखती है, प्रिजर्व करके रखती है, ट्रांसफर करती है और प्रमोट करती है उन कल्चरल वैल्यूज को।
ये थे एम्स ऑफ education. अब merits of culture aim of education, culture aim of education के क्या मेरिट्स हैं, इसके क्या बेनिफिट्स हैं। One comes to know about all the things, then one can transmit और प्रिजर्व देम बेटर। कहते हैं जब तक एक इंसान किसी चीज के बारे में जानेगा नहीं, वो दूसरों को कैसे सिखा सकता है? जब तक हमारे अंदर वो क्वालिटी ही नहीं है, हम दूसरों में वो चीज़ें कैसे ला सकते हैं? जहाँ जब तक हमें किसी चीज़ का नॉलेज नहीं है, हम दूसरों को वो चीज़ें सिखा सकते हैं? नहीं। जब दूसरों को वो हम प्रिजर्व करके रख सकते हैं? बिल्कुल नहीं। पहले हमें उन चीज़ों का पता होना जरूरी है। तो अगर हम अपने कल्चर के बारे में जानते हैं, जो हमें education के थ्रू हमें अपने कल्चर के बारे में नॉलेज मिलता है, तभी हम दूसरों में वो चीज़ें ट्रांसफर कर सकते हैं और उस चीज़ को अच्छे तरीके से बचा के रख सकते हैं। One can improve one's culture, update it in the light of other culture. कहते हैं एक इंसान या कोई भी इंसान जो है वो अपने कल्चर को इंप्रूव कर सकता है, उसको अपडेट कर सकता है। कैसे? In the light of other culture, कि हम दूसरे कल्चर के साथ कंपेयर करके। बट हमें education के थ्रू ही ऐसी चीजें पता चलती हैं, क्योंकि हमें दूसरे कल्चर के बारे में पता कैसे चलेगा? थ्रू education. हम सीखेंगे। education ये नहीं कि जो हम स्कूल में सिर्फ पढ़ा रहे हैं, लर्निंग हमारा एक्सपीरियंस जो है वो भी हमारी education है। तो एक कल्चर और दूसरे कल्चर को कंपेयर करके हम लोग अपने कल्चर को अपडेट कर सकते हैं, उसको इंप्रूव कर सकते हैं। education लोगों को इस काबिल बनाती है कि वो अंडरस्टैंड कर सकें कल्चर को प्रॉपरली और उसको और ज्यादा स्ट्रांग और ज्यादा उसको अच्छा बना सकें। education में ये काबिलियत है कि लोगों को वो जागरूक कर सकती है अपने कल्चर के बारे में और उसको और ज्यादा स्ट्रांग बनाने में हेल्प कर सकती है। नेक्स्ट आता है कि education के थ्रू हम लोग जो अपने कल्चर में जो बुराइयां जो हैं, education can root out ill from it. It मतलब कल्चर। तो education क्या करती है, या education के जरिए हम क्या कर सकते हैं, अपने कल्चर में जो बुराइयां जो हैं, जो बीमारियां जो हैं, उनको दूर कर सकते हैं। कोई भी इंसान, एक इंसान जहां एलिमिनेट कर सकता है बैड एलिमेंट्स, वो बुराइयां, वो बुरी चीजें अपने कल्चर से, क्योंकि जब तक हम लोगों को नॉलेज नहीं होगा, हम लोग एजुकेटेड नहीं होंगे, तो हमारे कल्चर में वो चीजें चलती रहेंगी। स्टूडेंट्स, आपको याद होगा, हमारे कल्चर की बात करूंगा मैं, सती प्रथा, चाइल्ड मैरिज, ये हमारे कल्चर में, ये हमारे समाज में बुराइयां थी, लेकिन आज इन बुराइयों को खत्म कर दिया गया है। कैसे खत्म कर दिया गया है? वो हमारे सोशल रिफॉर्मर वो एजुकेटेड लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, और उन लोगों ने हमारी जो अनपढ़ सोसाइटी थी उस सोसाइटी को ये चीज़ें बताई कि ये हमारी सोसाइटी में बुराइयां हैं और इन चीज़ों को हमें दूर करना पड़ेगा। तो ऐसी और बड़ी सारी सोसाइटी में जो प्रॉब्लम जो है या इल इफेक्ट्स जो है हमारी सोसाइटी के, इल एस्पेक्ट्स जो है हमारी सोसाइटी के, उनको हम थ्रू education दूर कर सकते हैं। Education ह्यूमन पावर्स को ट्रेन करती है और उसको कल्टीवेट करने में हेल्प करती है। Now demerits of culture aim of education. ये तो हमने पहले तो हमें पढ़े कि क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं, इसके मेरिट्स क्या हैं। अब कुछ डिमेरिट्स के ऊपर भी डिस्कशन हो जाए। Too much emphasis on culture aim will lead to neglect other aspects of personality. Students, अगर हम कल्चर एम के ऊपर ही ज्यादा फोकस करेंगे तो हमारी पर्सनैलिटी की बाकी एस्पेक्ट जो है वो निग्लेक्ट, वो नजरअंदाज किए जा सकेंगे या हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि अगर हम सिर्फ कल्चर के बारे में बच्चों को पढ़ाएंगे तो जो मटेरियल पावर जो है, जब मटेरियल एम जो आ गया, जब इकोनॉमिक एम जो आ गया, जब फिजिकल एम जो आ गया, जो मॉरल एम जो आ गया, वो सारी चीजें जो है वो नजरअंदाज हो जाएंगी। Next, it will line with the surrounding and the prevailing social climate. कहते हैं कि जो हम कल्चर एम जो है हमारा वो क्या है, जो हमारा सोशल क्लाइमेट, जो हमारी एट प्रेजेंट की सोसाइटी जो है उसके अकॉर्डिंग होगा। तो जो सोसाइटी में चल रहा है वही चीजें हम बच्चों को सिखाएंगे। हमारी सोसाइटी में बड़ी सारी ऐसी गलत चीजें भी आ रही हैं, वेस्टर्नाइजेशन हम लोग अडॉप्ट कर रहे हैं जो हमारी सोसाइटी को सूट कहीं तरीके से नहीं भी करता है, बट हम वो चीजें भी हमारे बच्चे सीख रहे हैं। It hinders the natural development of the child. अगर हम कल्चर के बारे में बात करेंगे तो उसकी जो नेचुरल डेवलपमेंट जो है बच्चे की, वो उसमें उसके आगे रुकावटें आएंगी, क्योंकि आज की सोसाइटी काफ़ी एडवांस सोसाइटी हो चुकी है और कहीं ना कहीं हमारे कल्चर और हमारी जो प्रेजेंट सोसाइटी जो है उसमें एक गैप सा बनता जा रहा है। और जो नीड ऑफ the our, आज के समय की जो जरूरत जो है वो और हमारे कल्चर की बात करूं मैं, उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आना शुरू हो गया है। इसलिए जहां पर एक ये डिमेरिट्स आता है, it neglect the professional aspect of education. कहता स्टूडेंट्स कि आज की अगर हमें अपनी जिंदगी को जीना है, अपने लिवलीहुड को आगे बढ़ाना है, उसके लिए हमें प्रोफेशनल एस्पेक्ट के ऊपर ज्यादा जोर देना पड़ेगा। But culture aim of education जो है वो तो इसको क्या कर रहा है, निग्लेक्ट कर रहा है, उसको इसको नजरअंदाज कर रहा है। It is difficult to decide, ये काफी ज्यादा मुश्किल है ये डिसाइड कर पाना कौन सा कल्चर सही है।
और कौन से कल्चर में क्या कमियां हैं। स्टूडेंट्स, अगर हम हमें किसी कल्चर को इम्प्रूव करना है तो हमें ये देखना जरूरी होगा कि कौन सा कल्चर आइडियल है और कौन सा कल्चर बेस्ट है। बट ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। अगर हम अपने कल्चर के साथ जाएंगे, अपने कल्चर के विजन के थ्रू देखेंगे, तो वो एक नैरो माना जाएगा और काफ़ी ज़्यादा लो माना जाएगा। अगर हम दूसरे कल्चरों की बात करें तो वो कल्चर, उस कल्चर के जो तौर तरीके जो हैं वो हमारे सोसाइटी के साथ सूट नहीं करते हैं, तो जहां पर एक प्रॉब्लम आ जाएगी। तो कंक्लूजन में मैं यही बोल सकूंगा, जहां मैं बोलना चाहता हूं कि कल्चर एम ऑफ education जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट उसको एम ऑफ education में इतनी ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दी जा सकती। It can surely assist other, ये बाकी का एम जो है उनको असिस्ट कर सकता है अपनी ब्रॉडर थिंकिंग के जरिए। तो ये था आज का हमारा टॉपिक। Thank you.